अभी हाल ही में देखा होगा आपने कि आपका global hunger index 2022 आया हुआ है और इसमें हमारी स्थिति यानी कि भारत की स्थिति बहुत ही बुरी बनी हुई है। टोटल 121 देशों को शामिल किया गया था, जिनमें भारत की स्थिति 107वें स्थान पर है। जो हमारे पड़ोसी है ना, उनसे भी हमारी स्थिति बहुत बुरी है। उदाहरण के लिए आप लोग मान सकते हैं, मान लीजिए कि आपकी क्लास में टोटल 121 बच्चे बैठे हुए हैं और उसमें से अगर किसी का नंबर 107वां आता है तो आप लोग क्या कहेंगे, अच्छी स्थिति है या उसकी बुरी स्थिति है? और आप लोग जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उन सभी एग्जाम के पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखिए, चाहे आप लोग सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हो, स्टेट PCS की तैयारी कर रहे हो या वनडे एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, तो इस तरह के सूचकांक से क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में आते रहते हैं। और वैसे भी मुझे लगता है कि अगर भारतीय नागरिक हैं आप, तो इसकी स्थिति, भारत की स्थिति के बारे में आपको मालूम होना चाहिए। अभी हाल ही में आपने देखा होगा, भारत जब ब्रिटेन को पीछे छोड़कर आगे बढ़ा था अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में, तो हमारी सरकार ने बड़ी वाहवाही लूटी थी। लेकिन अब आप देखेंगे कि चुप बैठ जाएगी सरकार। यानी कि आप देखिए, भुखमरी का सूचकांक भी तो हमें देखना चाहिए कि हमारे देश में गरीबी की क्या स्थिति है, खाने पीने की क्या उपलब्धता है। तो इसके बारे में एक सामान्य चर्चा हम लोग कर लेते हैं आज। और कुछ पिक्चर आप देख लीजिएगा, कितने नंबर पर हैं हम लोग, 107वें नंबर पर हैं। टोटल कितने देश शामिल हैं आपके, 121 देश शामिल हैं। देखिए हमारी प्यारी पृथ्वी है और इस पृथ्वी पर आप जो देखते हैं ना, एशिया हो गया, यूरोप हो गया, अफ्रीका महाद्वीप हो गया, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, इन यहाँ देखिए सभी देशों को इसमें शामिल किया जाता है, टोटल 21 देशों को, ठीक है। और इसमें 107वें नंबर पर भारत हमारा है, 2022 की रिपोर्ट में बात आ रहा हूँ। और देखिए पाकिस्तान 99 नंबर, नंबर पर है। और जो श्रीलंका हमारा पड़ोसी है, जहां आप देखते हैं कि बहुत बुरी स्थिति बनी हुई थी, आर्थिक संकट से जूझ रहा था, उसका नंबर 64वां है। और नेपाल जो हमारा पड़ोसी है ये 81वें नंबर पर है। वहीं अगर बांग्लादेश देखें तो ये 84वें स्थान पर है। और आप देखिए कि म्यांमार जो है ये हमारा 71वें नंबर पर है। और अफगानिस्तान आपका 109वें स्थान पर है। और चाइना की अगर हम लोग बात करें तो चौथे स्थान पर है। टॉप 15 में आप देखिए चाइना का भी नाम शामिल है। जिस चाइना की हम लोग बराबरी की बात करते रहते हैं ना, उसी की बात हो रही है। अगर हम लोग टॉप में इसमें देखें तो आप देखेंगे कि टॉप में यहाँ आप लोगों को देखने को मिलेगा बेलारूस। देखिए ये बेलारूस है, ये टॉप पर बना हुआ है। उसके बाद आप लोग नीचे आएंगे तो यहाँ आप लोगों को बोस्निया एंड हर्जेगोविना देखने को मिलेगा, ये है। फिर उसके बाद आप लोग आएंगे दक्षिण अमेरिका, चलिए और यहाँ आप लोगों को एक देश देखने को मिलेगा, चिली। ये चिली आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद देखिए आप टॉप में आपका चाइना भी शामिल है, तो ये आप लोग याद रखिएगा। अब चलिए इस रिपोर्ट के बारे में, इंडेक्स के बारे में हम लोग विस्तार से बात कर लेते हैं। और मुझे लगता है कि वनडे एग्जाम के लिए इस तरह के पॉइंट काफ़ी महत्वपूर्ण रहते हैं। तो आप देखेंगे 2021 में अगर हम लोग बात करें तो भारत 116 देश शामिल थे उस समय, और भारत का नंबर था इसमें 101 बार, और इस बार हम लोग पहुंच चुके हैं 107वें नंबर पर। 2020 में आप देखें चौरानवे नंबर पर था भारत, कितना? चौरानवे नंबर पर। अब आप लोगों के दिमाग में ये आता होगा कि इस रिपोर्ट को, इस इंडेक्स को जारी कौन करता है? तो ये वार्षिक रिपोर्ट है, यानी कि हर साल आपकी जारी की जाती है, वैश्विक भुखमरी सूचकांक। इसे कंसर्न वर्ल्ड वाइड और वैन वेल्थ हंगर हेल्प द्वारा संयुक्त रूप से विकसित किया जाता है। अगर हम लोग कंसर्न वर्ल्ड वाइड की बात करें तो 1968 में इसकी स्थापना हुई थी इस संस्था की, और आयरलैंड में इसका मुख्यालय आपको देखने को मिलेगा। वहीं अगर हम वेल थुंगर हेल्प की बात करें तो 14 दिसंबर उन्नीस सौ बासठ में इसकी स्थापना हुई थी और जर्मनी में इसका हेडक्वार्टर आपको देखने को मिलेगा। और यह पहली बार कब जारी किया गया था? 2006 में जारी किया गया था, और यह हर वर्ष अक्टूबर में जारी किया जाता है। और इसका 2021 का संस्करण जीएचआई के सोलहवें संस्करण को संदर्भित करता है, ये सत्रहवां है इसका, ठीक है। इसके उद्देश्य की बात करें कि ये रिपोर्ट किस उद्देश्य के लिए जारी की जाती है, वैश्विक, क्षेत्रीय और देश के स्तर पर भूख को व्यापक रूप से मापना और ट्रैक करना इसका मुख्य उद्देश्य है। इसकी गणना किस तरह से होती है? आप देखेंगे इसकी गणना चार संकेतकों के आधार पर होती है। और कई बार आप देखते हैं कि प्रीलिम्स में इस तरह के क्वेश्चंस पूछ लेता है। और आप देखिए जब आप मुख्य परीक्षा में आंसर लिख रहे होते हो उस समय भी आप लोग ये पॉइंट डाल सकते हैं, निबंध लिख रहे होते हैं वहां भी आप लोग इस पॉइंटों को डाल सकते हैं। अल्प पोषण, इसमें एक संकेतक आपका क्या है? अल्प पोषण, अपर्याप्त कैलोरी सेवन वाली जनसंख्या। दूसरा है आप देखेंगे चाइल्ड वेस्टिंग, पाँच साल से कम उम्र के बच्चों का हिस्सा जिनका वजन उनकी ऊंचाई के हिसाब से कम है या तीव्र कुपोषण को दर्शाता है, या ना कि उनके खाने में कुछ ना कुछ कमी रह गई है, कुपोषण से जूझ रहे हैं। और तीसरा इसमें आप देखेंगे चाइल्ड स्टंटिंग, और पाँच साल से कम उम्र के बच्चों का हिस्सा जिनका वजन उनकी उम्र के हिसाब से कम है या कुपोषण को दर्शाता है। और चौथा आप देखेंगे बाल मृत्यु दर, पाँच साल से कम उम्र के बच्चों की जो डेथ हो जाती है ना, मौत हो जाती है ना, उसको भी शामिल किया गया है। अगर हम लोग स्कोरिंग की बात करें तो चार संकेतकों के मूल्य के आधार पर जी एच आई सौ बिंदु पैमाने पर भूख का निर्धारण करता है, जहां जीरो सबसे अच्छा संभव स्कोर है और सौ को सबसे खराब माना गया है। और प्रत्येक देश के जी एच आई स्कोर को गंभीरता के आधार पर निम्न में से निम्न से लेकर अत्यंत खतरनाक तक वर्गीकृत किया गया है। और जो हमारी स्थिति है ना, इस बार हमें स्कोर मिला है उनतीस दशमलव एक, यानी कि गंभीर श्रेणी में हम लोग बने हुए हैं।
खाद्य और कृषि संगठन द्वारा अल्प पोषण डेटा प्रदान किया जाता है और बाल मृत्यु दर डेटा संयुक्त राष्ट्र inter agency group for child mortality estimation UNIGM से प्राप्त किया जाता है। बच्चों की बच्चों की वेस्टिंग और स्टंटिंग के आंकड़े यूनिसेफ, विश्व स्वास्थ्य संगठन और विश्व Bank के संयुक्त डेटाबेस के लिए से लिए जाते हैं। यहाँ कुछ संगठनों की भी उल्लेख हुआ है, इनके बारे में भी जान लीजिए आप लोग। देखिए, सबसे पहले तो यूएन के बारे में बता देता हूँ आपको। संयुक्त राष्ट्र की बात हो रही है, यूनाइटेड नेशंस की। 24 अक्टूबर 1945 में इसकी स्थापना हुई थी। न्यूयॉर्क यूएसए में आपको हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। दूसरा आप देखेंगे यूनिसेफ की बात हुई है, किसकी? यूनिसेफ की। और इसकी अगर हम लोग बात करें तो इसकी स्थापना 11 दिसंबर 1946 में हुई थी। न्यूयॉर्क यूएसए में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। एक है आपका डब्ल्यू एच ओ। डब्ल्यू एच ओ की बात करें तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की बात हो रही है। 7 अप्रैल 1948 में इसकी स्थापना हुई थी। जेनेवा स्विट्जरलैंड में इसका मुख्यालय आपको देखने को मिल जाएगा। और एक आप देखेंगे वर्ल्ड Bank की बात हो रही है, विश्व Bank की बात हो रही है। वर्ल्ड Bank की अगर हम लोग बात करें ना तो इसकी स्थापना कब हुई थी? विश्व Bank की इसकी स्थापना आप देखेंगे कि हुई थी दिसंबर 1944 में और इसका हेडक्वार्टर आपको वॉशिंगटन डीसी यूएसए में देखने को मिल जाएगा। इस तरह के संगठनों के बारे में एक सामान्य जानकारी जरूर रखा करिएगा, इनसे भी आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस पूछा जाता है, ठीक है। और वैश्विक परिदृश्य अगर हम लोग इस संदर्भ में देखें तो भुखमरी समाप्त करने संबंधी कार्यक्रम का निष्पादन बहुत अच्छा नहीं पाया गया है। और आप भी देख रहे हैं हमारे देश में लंबे समय से एक नारा चला रहा है, भुखमरी खत्म करेंगे, गरीबी खत्म करेंगे। इस पर आप देखिए राजनीति भी होती रहती है, लेकिन भुखमरी भी आज ज्यों की त्यों बनी हुई है और आप देखिए गरीबी ज्यों की त्यों बनी हुई है। वर्तमान जीएचआई अनुमानों के आधार पर पूरी दुनिया, विशेष रूप से सैंतालीस देश वर्ष 2030 तक भूख के निम्न स्तर को प्राप्त करने में विफल रहेंगे। और आप देखेंगे कोविड महामारी ने भी जितनी कमी रह गई थी वो भी पूरी कर दी है। और आप देखेंगे कि क्षेत्रों, देशों और समुदायों के बीच व्यापक असमानता, जिसमें सतत विकास लक्ष्य किसी को भी पीछे ना छोड़ने का पर विपरीत विपरीत प्रभाव पड़ेगा। और अफ्रीकी विशेष रूप से उप सहारा, दक्षिण एशिया ऐसे क्षेत्र हैं जहां भुखमरी का स्तर सबसे अधिक है। दोनों क्षेत्रों में भूख का स्तर गंभीर भी बना हुआ है। और जैसा कि आपको भारत के बारे में बताया है, वर्ष दो सन 2000 के बाद से भारत ने इस क्षेत्र में पर्याप्त प्रगति की है, लेकिन अभी भी बाल पोषण चिंता का मुख्य क्षेत्र बना हुआ है, ठीक है। और इस बार का स्कोर आप लोगों को याद रखना है, अपना कितना है, 29.1%, ठीक है। और आप देखेंगे जनसंख्या में कुपोषित का अनुपात और 5 वर्ष से कम आयु के बच्चों की मृत्यु दर अब अपेक्षा की निम्न स्तर पर है। भारत में चाइल्ड स्टैंडिंग में उल्लेखनीय कमी देखी गई है। उन्नीस सौ अंठानवे निन्यानवे के स्तर चौवन दशमलव दो परसेंट से घटकर या दो हज़ार सोलह अठारह में चौंतीस दशमलव सात परसेंट हो गई, लेकिन इस क्षेत्र में अभी भी बहुत कुछ किया जाना शेष है। भारत के जी एच आई स्कोर में चाइल्ड वेस्टिंग का स्तर सत्रह दशमलव तीन परसेंट था, जो अन्य देशों की तुलना में बहुत पिछड़ा हुआ था। और भारत का यह स्कोर उन्नीस सौ अंठानवे निन्यानवे की सत्रह दशमलव एक परसेंट की तुलना में थोड़ा अधिक भी है। और इस स्कोर के आधार पर भारत का स्थान पंद्रह सबसे निकटतम देशों में है। तो ये भी आप लोग याद रखा करिएगा। और भारत का पक्ष इस पर क्या रिपोर्ट पर रहा है? मह, भारत महिला मंत्रालय ने रिपोर्ट की आलोचना, देखिए आप देखेंगे भारत इस रिपोर्ट की आलोचना करेंगे। देखिए अभी की सरकार की बात नहीं है, पहले भी, इससे पहले आप देखिए जो भी सरकारें रही हैं, अगर सरकार के पक्ष में कोई रिपोर्ट आती है, इंडेक्स आती है, तो उसका श्रेय सरकार लेने के लिए तैयार रहती है। लेकिन अगर उसके खिलाफ आप देखिए कोई रिपोर्ट आती है तो वो तुरंत कह देती है कि ये हमारे खिलाफ षड्यंत्र है, आलोचना करती है। तो ये भी चलता रहता है। भारत के द्वारा कुछ पहलें भी की गई हैं, ये भी आप लोग देख लीजिएगा। भारत के द्वारा ईट राइट इंडिया मूवमेंट, भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण द्वारा नागरिकों को उचित खाद्य पदार्थों को भोजन में शामिल करने के लिए प्रेरित किए जाने हेतु आयोजित एक आउटरीच गतिविधि है। पोषण अभियान, इसे महिला बाल विकास मंत्रालय द्वारा 2018 में शुरू किया गया था। इसका लक्ष्य स्टैंडिंग अल्पपोषण, एनीमिया छोटे बच्चों, महिलाओं, किशोर लड़कियों के बीच को कम करना था। प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना, यह माल महिला बाल विकास मंत्रालय द्वारा क्रियान्वित एक केंद्र पर आयोजित योजना है। एक जनवरी 2017 से देश के सभी जिलों में लागू एक मातृत्व लाभ कार्यक्रम है। जब आप लोग देखिए भारत के पहल लिख रहे होंगे तो इन सभी को डाल सकते हैं वहाँ। फूड फोर्टिफिकेशन, फूड फोर्टिफिकेशन या फूड इनरिचमेंट प्रमुख विटामिनों और खनिज जैसे iron, iodine, zinc, vitamin A, D को चावल, दूध और नमक आदि मुख्य खाद्य पदार्थों में शामिल करना ताकि उनकी पोषण सामग्री में सुधार हो सके। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013, यह कानूनी रूप से कानूनी रूप से ग्रामीण आबादी के 75% और शहरी आबादी के 50% हिस्से को लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली के तहत रियायती खाद्य प्राप्त करने का अधिकार देता है। मिशन इंद्रधनुष दो वर्ष से कम उम्र के बच्चों और गर्भवती महिलाओं को बारह वैक्सीन निवारक रोगों के खिलाफ टीकाकरण के लिए लक्षित करता है। और एकीकृत बाल विकास सेवा दो अक्टूबर उन्नीस सौ पंचानवे उन्नीस सौ पचहत्तर को शुरू की गई थी। आई सी डी एस योजना के तहत छह सेवाओं, पूरक पोषण, पूर्व विद्यालयी गैर औपचारिक शिक्षा, पोषण और स्वास्थ्य शिक्षा, टीकाकरण और स्वास्थ्य जांच और रेफरल सेवाओं का पैकेज जीरो से छः वर्ष बरस के आयु वर्ग के बच्चों, गर्भवती महिलाओं और स्तनपान कराने वाली माताओं को उपलब्ध कराया जाता है। तो ये भी याद रखिएगा इस रिपोर्ट के बारे में। एक बार आप लोग भारत की स्थिति फिर से देख लीजिए, इनसे डायरेक्ट आंकड़े कई बार पूछ लेता है। देखिए जो global hunger index है इसे जारी कौन करता है? कंसर्न वर्ल्ड वाइड और वेल्थ हंगर हेल्प मिलकर करता है इसका।
और इस में 2022 में भारत की स्थिति क्या रही है? हम लोग 121 देशों में 107वें नंबर पर हैं। हमारा स्कोर क्या है 100 में से? 29.1% है, यानी कि गंभीर श्रेणी में हम लोग हैं, ठीक है। और भारत हमारा पड़ोसी, इसका स्थान क्या है? 99 नंबर पर है, यानी कि हमसे अच्छी स्थिति में है। देखिए पाकिस्तान से हमारी सीमा लगती है लद्दाख, जम्मू कश्मीर, पंजाब, राजस्थान, गुजरात, 5 राज्यों की सीमा लगती है। अफगानिस्तान की क्या स्थिति है? अफगानिस्तान आप देखेंगे कि 109वें स्थान पर है, हमसे 2 अंक नीचे है। हमारे लद्दाख वाले हिस्से की सीमा लगती है अफगानिस्तान से। चाइना आपका टॉप पर है, चौथे नंबर पर है आप देखिए टॉप से, तो इसकी लद्दाख, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश की सीमा लगती है हमारी। उसके बाद नेपाल की बात करें तो आप देखिए नेपाल भी हमारा पड़ोसी है, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल, सिक्किम की सीमा लगती है। उसके बाद म्यांमार की बात करें तो आप देखिए जो पड़ोसी है हमारा है, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम की सीमा लगती है। बांग्लादेश भी हमारा पड़ोसी है, 84वें स्थान पर है, ये म्यांमार 71वें स्थान पर है और आपका नेपाल 81वें स्थान पर है, जरूर याद रखिएगा। बांग्लादेश कितने नंबर पर है? 84। पश्चिम बंगाल, असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम की सीमा लगती है। और ये पहले पाकिस्तान का हिस्सा हुआ करता था, लेकिन 1971 में भारत पाकिस्तान के बीच युद्ध हुआ था और बांग्लादेश उस समय आज़ाद हुआ था। हमारे देश की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी थी। और आप देखेंगे कि जो हमारा पड़ोसी श्रीलंका है, भारी आर्थिक संकट से गुजरा है, हम लोग अभी भी मदद कर रहे हैं उसकी। तो ये श्रीलंका 64वें स्थान पर है, हमसे बहुत अच्छी स्थिति में है। तो ये भी याद रखिए। ऊपर से टॉप कौन कौन से कर रहे हैं? बेलारूस कौन कर रहा है? बेलारूस आप लोगों को देखने को मिलेगा, ये भी आप लोग याद रखिएगा। और दूसरा आप देखेंगे कि यहाँ आप लोगों को देखने को मिलेगा बोस्निया एंड हर्जेगोविना, फिर तीसरा चिली है, फिर चाइना आपको देखने को मिलेगा। तो इस तरह की जब भी कोई रिपोर्ट जारी की जाती है तो उसे जारी कौन करता है, उसमें भारत की स्थिति क्या है, किन आधार को, किन आधारों को ध्यान में रखते हुए इसे बनाया जाता है इस रिपोर्ट को, हमारे पड़ोसियों की स्थिति क्या है, ऊपर से टॉप कौन कर रहा है, इस तरह की जानकारी आपके पास होनी चाहिए ज़रूरी, ठीक है। और आप जिस भी एग्जाम की कर रही तैयारी कर रहे हैं उसके पुराने क्वेश्चंस जरूर देखिएगा, उनसे एक सामान्य जानकारी आप लोगों को मिलेगी और समझ में भी आएगा कि सही बात है, इनसे क्वेश्चंस पूछे भी जाते हैं, ठीक है।